The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, कैसे हैं आप? तो आज हम बात करेंगे कि अगर आप एक टीनेजर हैं या आपके घर में कोई टीनेजर हैं तो उनकी सही हाइट और वेट कितना होना चाहिए। दुनिया भर के टीनेजर इसी सवाल में मे-, मेरी हाइट सही है कि नहीं, मेरा वेट सही है कि नहीं, मेरा वेट कम तो नहीं, मेरा वेट ज़्यादा तो नहीं, मेरी हाइट कम है, मेरी वेट ज़्या-, हाइट ज़्यादा के लिए तो कम ही लोग रोते हैं, लेकिन हाइट कम के लिए बहुत लोग। सो, सबसे बड़ा सवाल है कि right weight for your height, that is one of the most common question जो गर्ल्स और गाइज दोनों के पास होता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, मगर टीनेजर्स में कई बार ये इजी नहीं होता। दुनिया भर के रिसर्च, दुनिया भर के वो आर्टिकल्स पढ़ते रहते हैं और अपने उल्टे सीधे नुस्खे ट्राई करते रहते हैं, कभी हाइट बढ़ाने के लिए, कभी वेट बढ़ाने के लिए, कभी वेट कम करने के लिए। सो, सवाल को समझते हैं और उसके इर्द गिर्द सबसे बड़ी चीज़ है प्यूबर्टी। प्यूबर्टी क्या है समझ लेते हैं। प्यूबर्टी क्या है? बेसिकली आपकी ग्रोथ स्पर्ट जो होती है उसे प्यूबर्टी कहते हैं। ये नॉर्मल है कि, अ, जो दो ऐसे पी-, लोग जिनकी, अ, सेम हाइट है, सेम एज है, लेकिन उनका वज़न डिफरेंट हो, ये नॉर्मल हो सकता है। फर्स्टली ज़रूरी नहीं है कि सबके सब प्यूबर्टी जो है ग्रोथ स्पर्ट उनका सेम टाइम शुरू हो, और साथ ही कुछ लोगों में प्यूबर्टी या ग्रोथ स्पर्ट जो है 8 साल की उम्र से शुरू हो सकता है, कुछ लोगों में सीधा 14 साल की उम्र तक शुरू हो सकता है। फीमेल्स में थोड़ा जल्दी शुरू होता है, मेल्स में थोड़ा लेट शुरू होता है। प्यूबर्टी के टाइम क्या होता है कि आपकी बॉडी जो है वो कुछ हार्मोन्स बनाने लगती है ज़्यादा मात्रा में, सेक्सुअल हार्मोन जैसे टेस्टोस्टेरोन या ईस्ट्रोजन, जिसके वजह से आपके फिजिकल चेंजेस जो हैं वो आते हैं। जैसे कि आपकी मसल ग्रोथ बढ़ जाती है, हाइट बढ़ जाती है गाइज में, और मसल प-, बहुत सारी बढ़ जाती है, एकदम से पट से बड़े हो जाते हैं, हाइट भी और वेट भी बढ़ जाता है। सेकेंडली पीपल के सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स भी आ सकते हैं, जैसे, आ, कुछ लोग जो हैं, आ, उनके म-, मूछें आने लग जाएं, किसी को वो आने लग जाए, वैसी चीज़ें। सो अल्टीमेटली, आ, कुछ लोगों में डिफरेंट डिफरेंट रिजल्ट्स आएंगे, कुछ ज़्यादा मस्कुलर हो जाएंगे, बड़े फेम के हो जाएंगे, कुछ लोग जो होंगे जो पतले रहेंगे, कम। ये डिपेंड करेगा कितना ज़्यादा हार्मोनल, अ, स्पर्ट हुआ है, वो डिपेंड करेगा आपको उस, उस दौरान आपकी फिजिकल एक्टिविटी कैसी है, आपका इन्वायरमेंट कैसा है, आप नींद अच्छी नहीं ले रहे, आपकी डाइट कैसी है, आपके जेनेटिक्स कैसे हैं। सो बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें पार्ट प्ले करती है। अब बात करते हैं बीएमआई।
बीएमआई क्या है जिसके लिए खड़े हो जाते हैं स्केल में height weight height weight height weight खेलते खेलते। सो राइट नंबर क्या है बीएमआई का, ये सही है कि नहीं? Although BMI is not the best way to you know जज योर हेल्थ, राइट? पर बीएमआई बॉडी मास इंडेक्स को डॉक्टर्स यूज़ करते हैं ये देखने के लिए कहीं आप बहुत ही ज़्यादा आउट ऑफ हेल्थ तो नहीं है, बहुत ज़्यादा ओवरवेट तो नहीं है, ओबेस तो नहीं है, ऐसी तो नहीं सिचुएशन कि आपकी बीमारियां आने लग जाएं, राइट? सो अगर वेट गेन जो है वो ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस, अ, ज़्यादा हो रहा है आज की दुनिया में बिकॉज ऑफ, अ, सेडेंट्री लाइफस्टाइल, दारू पीना, जंक खाना और बैठे रहना। सो, इसीलिए कई बार सिर्फ वेट अलोन, अकेले वेट से नहीं बोल सकते कि एक पर्सन हेल्दी है कि नहीं है। इसके लिए बीएमआई जैसे एक चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। आजकल उससे डबल, उससे ज़्यादा अच्छे स्पेसिफिक टेस्ट्स आ गए हैं जिसमें एग्जैक्ट <clears throat> बॉडी के अंदर स्केलेटल मसल मास या फैट परसेंटेज को नापा जा सकता है बहुत आसानी से। So BMI is one way of, uh, calculated. Calculating कैसे कैसे कैलकुलेट होता है बॉडी मास इंडेक्स, उसके लिए आपको, uh, uh, height चाहिए और वेट चाहिए। आप कैलकुलेटर से कैलकुलेट कर सकते हैं बीएमआई को, बहुत से में बिना उसके भी। बेसिकली इट इज़ मास, यानी केजी, आपका वजन in KG divided by your height in metre square, ठीक है, that is what it is. So this is the number which you can get. और बीएमआई से क्या पता चलता है कि भाई आपके सेम एज के सेम जेंडर के लोगों में आप किस परसेंटाइल में आते हैं, वो भी एक नॉर्मल रेंज है कि भाई अगर आपका मान लीजिए, अ, बीएमआई या आपका सिक्सटीथ परसेंटाइल, यानी सिक्सटी परसेंट ऑफ लोग आप ही के उम्र के, आप ही के जेंडर के, उनसे मिलता नहीं है, तो आप या तो आपका बहुत कम है तो आप वो लो वेट है, आपका बहुत ज़्यादा है तो आप बहुत ज़्यादा मोटे हैं, ये चीज़ है। तो हम कंपैरिजन वाला डेटा है, तो ये सिर्फ एक नंबर नहीं है, याद रखें। सो बीएमआई की कैटेगरीज क्या आती हैं? BMI underweight, healthy weight, overweight, obese, इसमें गिना जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट जो एक्चुअली में माना जाएगा वो आ जाएगा ओबेसिटी के लिए। ओबेसिटी के लिए आपका बीएमआई मेन है, या अंडरवेट के लिए। अंडरवेट में अगर आपका फिफ्थ परसेंटाइल से कम है आपकी उम्र, जेंडर, हाइट के लिए, पाँच परसेंट लोगों से भी नहीं मिल रहा आपका, आपकी उम्र के, that means you are underweight. उसके अलावा अगर आपका पाँच परसेंट से ज़्यादा है और एट्टी फाइव परसेंट के बीच में है तो that means five to eighty five percent आपका हेल्दी वेट है ना। B M I is equal और greater than the fifth percentile and less than the eighty fifth percentile for your age, gender and height. So इसका क्या मतलब है कि वो एक पर्टिकुलर नॉर्मल पर्सन के एज, जेंडर और हाइट के लिए उसका बी एम आई अलग होगा रिकमेंडेड। ये नहीं कि मेरा बाईस होना चाहिए, मेरा तीस होना चाहिए, मेरा पंद्रह होना चाहिए, नहीं, ठीक है।
ओवरवेट अगर आपका एट्टी फिफ्थ परसेंटाइल से ऊपर है लेकिन नाइन्टी फाइव परसेंटाइल से नीचे, that according to your age, gender and height. और ओबेस जिसका नाइन्टी फिफ्थ परसेंटाइल से भी ऊपर है, अभी नहीं समझ में आ रहा होगा, मैं समझाता हूँ बेटर तरीके से। तो बीएमआई इस तरीके से एक तरीके से मान लीजिए। और बीएमआई के मदद से होता क्या है आपका, it's not basically giving you a measure of body fat, या कह लीजिए क्योंकि मसल और फैट को डिफरेंशिएट नहीं कर सकता, तो एक, एक बहुत मस्कुलर बॉडी बिल्डर का जो बीएमआई हाई आ सकता है इसमें, तो इसलिए एक्सेस फैट है कि एक्सेस मसल है ये नहीं बता सकता, इसलिए BMI is not so much reliable, but then BMI is something which you can see, right, आप देखते हो। तो अगर आप अंडरवेट हो या ओवरवेट हो तभी मेन प्रॉब्लम आती है बीएमआई में, तभी देखा जाता है कि भाई बहुत ज़्यादा पतले हो, बहुत ज़्यादा मोटे हो, तो आपको अपना बीएमआई बैलेंस करना पड़ेगा। और डॉक्टर्स उसको एनालाइज करते हैं उसके एज, उम्र और उसके चार्ट के हिसाब से कि आपकी कि कहाँ प्रॉब्लम है, आपकी फिज़िकल एक्टिविटी में, आपके डाइट में, आप क्यों, आपके हार्मोन लेवल में, आपके जेनेटिक्स में कहाँ प्रॉब्लम है कि आप जो है या तो छोटे रह गए या मोटे रह गए। So that is the thing which you, अगर आप ओवरवेट हैं तो आपको हो सकता है डाइटिशियन के पास भेजा जाए, जिम भेजा जाए, रिकमेंडेशन दिए जाए, दवाई दी जाए, टेस्ट कराई जाए। अगर आप अंडरवेट हैं तो आपको कुछ डाइटरी सप्लीमेंट्स दिए जाएँ, कुछ आपके भूख लगने की दवाइयाँ दी जाए, आपके टेस्ट कराए जाए, कोई छुपी हुई बीमारी तो नहीं है, वो सब भी हो सकता है। मगर अल्टीमेटली अगर आप बीमारियों का देखा जाए, अंडरवेट पर्सन में बीमारियाँ बार बार बीमार पड़ना, सर्दी खांसी बार बार होना, ऐसे साइन देखे जाते हैं। एनजाइटी, घबराहट देखे जाते हैं, बहुत ज़्यादा कोई ईटिंग डिसऑर्डर भी हो सकते हैं ऐसे लोगों में। और जीन्स की बात करें तो जीन्स में सबसे बड़ा हाथ होता है आपके आ, जो वेट height कितना होगा उसमें जीन्स का सबसे बड़ा हाथ है। बॉडी टाइप, बॉडी कंपोजिशन, उसका सबसे बड़ा, उसमें भी आपके जीन्स का ही सबसे बड़ा हाथ होता है। But genes don't really define everything. Genes एक एक आपकी डेस्टिनी तो देता है, पर उसके आसपास आप ज़रूर हिल सकते हो अपने एफर्ट से। Simply changing your lifestyle, walking, exercising से आप अपना जो जेनेटिक पोटेंशियल है उससे ज़्यादा या उससे कम पे आराम से आ सकते हो, चाहे आप height बोले चाहे आप वेट बोले, right. But that has a time, that has a, देखिए ऐसा नहीं कि अट्ठारह साल के ऊपर आप बोलोगे height बढ़ा तो पॉसिबल नहीं, कोई दस साल के बच्चे की height बढ़ाना पॉसिबल है, राइट, उसमें तरीका होता है। तो उसके लिए आप डॉक्टर से बात करें। Best doctor for these kind of situations is an endocrinologist, right. So I hope this explains you how कि एक आइडिया मिल जाएगा कि आपकी height और वेट क्या होना चाहिए। आप अपने एज, अपने जेंडर, अपने उसके हिसाब से आपने बीएमआई को देखना है उसके। Thank you so much, stay connected, stay healthy.